दोस्तों शाओ में लॉंज करने वाला अपने सबसे पहला पेड लगी दोस्तों आई पेड बोल सकते हूं से टेबलेट बोल सकते हैं दोस्तों उसका नाम है मीपेड 5 प्रो 5G जो इसके अंदर दोस्तों आपको देखने को मिलती है 11 इंच की क्यू एच्डी प्लस करफड एमो अजरा अगर आप जादा तर यूसेज करते हैं और यहीं उसेज करते हैं मलब कि ओपिस का काम जैसे online meetings या online अगर आप करते हैं तो मतलब कि अपको इसके नदर कुछ भी लेक्ट या फिर वहेंग होने के कोई दिक्कत निया या आपके मी पेड में ओवह दोस्तों इसके अंदर आपको देखने को बहुता है पास्ट प्रोसेसर और 8 Megapixel का Ultra Wide Camera और दोस्तों इसके अंदर फ्रेंट की दरफ भी आपको एक दोस्तों 8 Megapixel का फ्रेंट केमरा देखने को मिलता है और दोस्तों यह पेड के अंतर दोस्तों मीपेड के अंदर आपको दोस्तों आपकी दोस्तों आपकी चार्जर दिया है अपना मीवी शाओमी ने अपना 67 ओर का फ्रेंट का फास्ट चार्जर जिससे दोस्तों आपकी जो बैटरीए जल्दी से जल्दी चार्ज अजाए आराम से अराम दो तीन गंटे के अंदर पूरी की पूरी चार्ज होंने वाला एंड़िया के अंदर और ऐसा पता जा रहा है कि इसकी प्राइस दोस्तों लगबर 30R के लगबर लगबर होने वाली है वहीं दोस्तों इसके अंदर आपको Android 11 पर दोस्तों यह बैस्ट आएगा और वहीं दोस्तों इसके अंदर पर आपको ढिल उसके अंदर आपको पता है कि दोस्तों मेकबुक जो है बहती जादा फैम से मतलब की एपल के जो लेप्टूप से बहुतजाद जयादा दोस्तों आपको पता होगा दोस्तों जैसे की मेंग पूला और किसली आता है वो दोस्तों उसकी क्या अच्छा खासियत थे अपनने आफ का इसी घ्ıl mo daches को भूझ मिलती है गया सही आपने को दोस्तो है अपने थी सुना है अब को महए बायड्चांस ऐसा नहीं हो कभि इसके प्रकुस्त और उसके आपके पास अगर मेकबूक है और उसमें कुछ फाइरिंग होती है जैसे गोली चलती है गोली लगती तो दोस्तों बुलेट प्रूफ है आपको बचा लेगा उसकी मदद से दोस्तों यह फेक्ट जानकर आपको कैसा लागा आज का हमें कमेट सेक्षिन में जरूरू अगर आप हमाई चैनल पर दोस्तों आपका स्वागत बंदन अभी नंदन दोस्तों जल्दी से हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह के फैक्ट्स और टेक्नलोजी रिव्यूस को जानने के लिए और बेल आइकोन को दबा दीजिएगा ताकि मेरी हल वीडियो के नोटिफिकेशन आपक पर एभात and को कारों कि आपकिशन सब्सक्राइब कर दोस्तों मिलते हैं और नेगस्त वीडियों में इसी तरह के फैक्द्स और यसी तरह के बनादकर दोस्तों लुखिए ऐसंस पर वोचिकिन इस वीडियो हिशां कर दो कर दो कर दो